नवश्कर में कवीताउनियाल आप देखने मेडिया टुडे टीवी तुर्की और सीरिया में भुकम पाने के बाद हर तरफ तभाई का मंजर देखने को मिल रहा है इस तभाई में मरने वालों की संख्या लगबग 5000 तक पहुँच चुकी है ये संख्या अभी भी और बढ़ सकती है क्योंकि तेजी के साथ मलवे को हटा कर बचाव कार्रे जारी है मलवे में लोग अभी भी दबे हुए हैं तुर्की के आपदा और आपात एजन्सी ने अपनी ताजा अपडेट में कहा है कि तुर्की में राहत और बचाव अभियान के लिए 65 देशों ने अपनी 2660 कर्मियों को भीजा है तुर्की के बचाव कर्मियों के साथ 13740 लोग पहले से ही बचाव कार्रे में लगे हुए हैं भारत समित पूरी दुनिया ने तुर्की और सीरिया के लिए मदद भीजनी शुरू कर दी है चीन, आस्टेलिया, न्यूजिलेंड ने भी तुर्की को मदद भीजी है इस विनाशकारी भुकम के बाद राश्ट्रपती रजब तयव एर्दोगान की तरह से साथ दिन का राश्ट्रे शोग घुशित किया गया है इस दोरान पूरे देश में और दूसे देशों में तुर्की के दूतावासो पर तुर्की के जंडों को आदा चुकाया जाएगा आज भी तुर्की और सीरिया में भुकम के बाद जटकों के आने का सिलसिरा जारी है 24 घंटे में यहां लगातर कई जटके आ चुके हैं जिसके बाद लोगों में दहशत का मोहल है तुर्की में खराब मौसम की कारण, राहत और बचाव कारे में बहुत मुश्किले आ रही है तेज हवाओं की वज़े से इस्तांबूल और अंकार में तूर्वी इलाकी के लिए उड़ाने रद कर दी गई है इन छेतरों में भारी बरबारी हो रही है जिस कारण बचाव कर्मी परभावी छेतरों में नहीं पहुँच पा रहे है भुकम में सबसे ज़ादा परभावी गाजी आंटेप शेहर में बहुत ज़ादा बरबारी हो रही है इन शेहरों में जो लोग बचे हैं वो घरों में जाने से डर रहे हैं यही वज़ा है कि लोगों को भारी बरबारी में भी बहार खड़ा रहना पड़ रहा है बड़े पैमाने पर बचाव कारी किया जा रहा है तीस हजार से जादा लोग घायल बताए जा रहे हैं अस्टेलिया नियूजिलेंड ने तुरकी और सीरिया में प्रभावी तिलाकों के लिए 11 मिलियन डॉलर यानि 90 करोड रुपे की आर्थिक मदद देने का एलान किया है नियूजिलेंड की विदेश मंतरी का कहना है की ये मानिवे अधार पर मदद की जा रही है इसके अलावा भारत की तरफ से भी तुरकी के लिए रहा सामागरी की पहली खेप भीजी जा चुकी है भारत की तरफ से भीजी गई मदद पर तुरकी ने भारत सरकार को शुक्रिया कहा है भारत की तरफ से भीजी गई मदद के बाद तुर्की के राज़ूत ने टूइट किया जरुरत के वक्त काम आने वाला दोस्ती दोस्त होता है बहुत बहुत धन्यवाद भारत चीन ने भी तुर्की को 5.9 मिलियन डॉलर मदद देने का एलान किया है चीन सरकार की तरफ से जारी सूचना में ये जानकारी दी गई चीन में भुकम के चलते मारे गई लोगों के लिए सानू भूती भी प्रकट की है दूसी तरफ तुर्की परशाशन ने लोगों से सड़की खाली रखने की अपील की है ताकि बचाव कर्मी असानी से परभावित इलाकों पर पहुंच सके लोगों से अपील की गई है अगर जरूरी ना हो तो सड़कों पर ना निकले जिससे एमरजनसी वहनों को भुकम परभावित इलाकों में पहुंचने में दिक्कत ना हो आपकी इस नियूस पर क्या राय है मुझे कमेंट करके जरूर बताएं अब मैं आपको अगली खबर के साथ मिलूँगे शुक्रिया